दोस्तों, क्या आपने ऑस्कर अवार्ड का नाम सुना है? आप भी कहेंगे हम कैसी बात कर रहे हैं। इंटरनेशनल लेवल पर सबसे प्रतिष्ठित अवार्ड ऑस्कर अवार्ड्स को ही माना जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कैलिफोर्निया स्थित लॉस एंजलिस के डॉल्बी थिएटर में हर बार की तरह ऑस्कर अवार्ड फंक्शन चल रहा था, लेकिन इस बार ऑस्कर के मंच पर कुछ ऐसा हुआ जिसकी चर्चा दुनिया भर में हो रही है। दरअसल इस बार चर्चा प्रतिष्ठित ऑस्कर अवार्ड की नहीं बल्कि उस थप्पड़ की हो रही है जिसकी गूंज दुनिया को सुनाई दे रही है। दरअसल इस बार ऑस्कर के अवार्ड फंक्शन में कुछ अलग ही देखने को मिला। दरअसल विल स्मिथ और क्रिस रॉक के बीच 2022 के ऑस्कर टेलीकास्ट के दौरान कहासुनी हो गई थी। चलिए बताते हैं पूरा मामला क्या है। दरअसल विल स्मिथ स्टेज पर डॉक्यूमेंट्री फीचर के लिए ऑस्कर अवार्ड लेने आए थे। वहां मौजूद थे क्रिस रॉक। इस दौरान क्रिस रॉक ने विल स्मिथ की वाइफ के बालों पर कमेंट कर दिया, जिसके चलते स्मिथ अपने आपे से बाहर हो गए और उन्होंने गुस्से में आकर क्रिस रॉक को थप्पड़ मार दिया। अब इस घटना ने वहां मौजूद लोगों को चौंका दिया। थप्पड़ के पीछे की कहानी है फिल्म जी आई जेन 2। दरअसल यही वो फिल्म है जिसे लेकर क्रिस रॉक ने कहा कि वो विल स्मिथ की वाइफ जेडा पिंकेट स्मिथ को फिल्म जी आई जेन 2 के अगले सीजन में भी देखना चाहते हैं। दरअसल इस फिल्म में जॉर्डन का किरदार गंजा है। गंजेपन को लेकर इस तरह का मजाक उड़ाना क्रिस रॉक पर भारी पड़ गया। दरअसल क्रिस ने जेडा पर कमेंट करते हुए कहा कि गंजी होने की वजह से ही उन्हें इस फिल्म में काम करने का मौका मिला था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जेडा को एलोपेशिया नाम की बीमारी है, जिसकी वजह से उनके बाल गिर रहे हैं। यह एक ऑटो इम्यून डिजीज होता है जिसमें बाल गिरते हैं और अभी तक इसका कोई ठोस इलाज नहीं है। किसी के फिजिकल फीचर पर इस तरह का कमेंट करना कितना सही है? भारतीय समाज में अक्सर ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पश्चिम भी इस तरह की बातों से अछूता नहीं है। इतने बड़े मंच पर किसी के व्यक्तित्व और वो भी खासकर एक महिला के बारे में इस तरह का मजाक कहीं से भी शोभनीय नहीं है। बहरहाल जो भी हो, सोशल मीडिया पर यह वीडियो ताबड़तोड़ वायरल हो रहा है और अपने साथ एक सवाल भी आप लोगों के सामने रख रहा है कि किसी के लुक्स को लेकर हम इतने जजमेंटल कैसे हो जाते हैं? क्या लुक्स वाकई बहुत मायने रखता है? आप भी इस विषय पर अपनी कोई राय रखना चाहते हैं तो जरूर दीजिए अपनी राय और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए।